अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप लोग? अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ और उम्मीद है कि आप लोग भी अच्छे होंगे माशाअल्लाह से। आ, आज हम चल रहे हैं एक oil बनाने के लिए और है वो ग्रे हेयर्स के लिए और गिरते बालों के लिए, ताकि जो है अब क्योंकि बताते हैं घर से ही आप लोग जो है वो oil को खुद रेडी करिए और अप्लाई करिए, उससे आपके बाल जो है वो स्ट्रॉन्ग भी होंगे और जो है जो जिनके ग्रे हेयर्स हैं वो ब्लैक होने लगेंगे और स्ट्रॉन्ग हेयर्स जो हैं जब उनको डाइट अच्छी मिलेगी, सर में oil अच्छा मिलेगा और जो उनकी ज़रूरत है वो पूरी होंगी तो वो तेज़ी से बढ़ेंगी भी। तो मेरी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस जो हैं वो आपको फौरी तौर पे मिलती रहें। तो चलिए अब चलते हैं, मैं आपको बताती हूँ कि oil में क्या क्या इंग्रेडिएंट्स डलेंगे। और अच्छा व्यूअर्स, ये हैं वो इंग्रेडिएंट्स जो मैंने इकट्ठे करके रखे हैं, निकाल के रखे हैं। तो मैं आपको इनके नाम बताती चलती हूँ और फिर हमें इसका क्या करना है और कैसे oil बनाना है वो भी बताती चलती हूँ। ये है Kari pata, ड्राई Kari pata जो आप लोगों के पास घर में रखा हुआ हो, नहीं रखा हुआ तो जो है वो आप फ्रेश भी ला के यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक मुट्ठी Kari pata है। ये है वन टेबल स्पून अलसी के बीज, ये है वन टेबल स्पून आंवला पाउडर, ये है वन टेबल स्पून kalonji और ये है वन टेबल स्पून मेथी दाना और ये है वन टेबल स्पून पत्ती। और ये टेबल स्पून मैंने आपको दिखाया है, ये ये टेबल स्पून मैंने लिया है और ये सब वन वन टेबल स्पून है। जस्ट जो कड़ी का पत्ता है वो एक मुट्ठी लिया है। तो अब हम चलते हैं, सारे जो चीज़ें हैं, इंग्रेडिएंट्स हैं, इनको जो है मिक्सी में मिक्सचर बना लेते हैं, इसका पाउडर बना लेते हैं और फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि क्या करना है। तो ये है व्यूअर्स मिक्सी। अब हम सारी चीज़ों को मिक्सचर के अंदर डालते हैं। ये हम डाल रहे हैं चाय की पत्ती। चाय की पत्ती जो है ये बालों को जो है आपके ग्रे हेयर्स को जो है वो ब्लैक कलर देने में बहुत फ़ायदा देगी, ठीक है। और अब हम डाल रहे हैं अलसी, आ, नहीं हम ये डाल रहे हैं मेथी दाना, ठीक है। अब हम डाल रहे हैं kalonji, फिर हम डाल रहे हैं आंवला पाउडर। ये वैसे ही पाउडर फॉर्म में ही लेके आई थी मैं, अगर आपके पास पाउडर फॉर्म में नहीं है, हार्ड फॉर्म में है तो आप उसको पीस लीजिए। मेरे पास पिसा हुआ है, मैंने पिसा हुआ ही डाल दिया है। अब आप इसके अंदर डाल दीजिए अलसी के बीज, ठीक है। ये आपने अलसी के बीज भी डाल दिए और साथ ही मैं इसके अंदर डाल दूंगी Kari pata.
ये हमने हर चीज़ को मिक्सर में डाल दिया और अब मैं ये मिक्सर ऑन कर रही हूँ, ठीक है। ये व्यूअर्स हमने हर चीज़ को मिक्सचर में डाल दिया और हम अच्छे से मिक्सर चला लेंगे ताकि ये अच्छे से पाउडर फॉर्म में बन जाए। जो है ये एक छोटा जो है अनियन जो है हमने शामिल किया है, इसको भी हम पेस्ट बनाएंगे। और ये हैं कुछ coconut hairs ना, इनको भी हम ग्राइंड कर लेंगे और फिर हम इसको भी ऑयल में शामिल करेंगे। और ऑयल जो है वो आप कोई भी जो है वो ले सकते हैं, सरसों का तेल अगर आपको सरसों नहीं सूट करता तो coconut oil और coconut oil, मैंने जो है वो सरसों का तेल लिया, ठीक है। तो अब हम इसको मिक्सर में जो है मिक्स करते हैं और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये व्यूअर्स हम ऑनियन और जो है coconut hairs को जो है ग्राइंड कर रहे हैं, ठीक है। बंद उसको। और इसमें बनाएं तो ज़्यादा बेहतर है, वैसे अगर आपके पास नहीं है तो it's okay. मैं यहाँ पे डाल रही हूँ तकरीबन पाव ऑयल है मेरे पास सरसों का, ठीक है। तो आपको जितनी क्वांटिटी में बनाना है, ये मैंने जो चीज़ें आपको बताई हैं ये पाव ऑयल के हिसाब से बताई हैं। आप लोग अगर ऑयल ज़्यादा बनाएं तो उसके हिसाब से चीज़ों को बढ़ा लीजिए, ठीक है। अच्छा, तो उसको रखा हुआ है चूल्हे को और अब मैं इसके अंदर जो हूँ वो बाकी सब ऑयल के अंदर जो है जो हमने मसाला बनाया है, ग्राइंड किए हैं पाउडर, वो सब डाल दूँगी, ठीक है। ये मैंने डाल दिए हैं सब। अब हम इस ऑयल के अंदर ये pyaz और जो मैंने आपको बताया था coconut oil के hairs, ठीक है, वो हम डाल देंगे। ये मैंने pyaz जो है वो पीस लिया था और hairs जो हैं वो नहीं पिस रहे थे तो हम उसको जो है साबुत हालत में डालेंगे और फिर थोड़ा जो है इसको पकाएंगे। तो मैं आपको दिखाती हूँ। ये अब मैं coconut hair के oil, coconut hairs डाल रही हूँ ऑयल के अंदर, ठीक है। और ये थोड़ा सा तेल जो है वो गर्म होना शुरू हो गया है। हम इसको फाइव टू टेन मिनट्स जो है वो पकाएंगे।
लो उस पर फ्लेम पे ना, क्योंकि ये देखिए इसके अंदर जो है ये मेथी दाना है और आ, पत्ती है और अलसी के बीज हैं, और तो ये जो है थोड़ी झाग बनेगी। तो हमने इसको जलाना नहीं है, इसको हमने बस हल्की आंच पे पकाना है, ठीक है। तो ये हल्की आंच पे मैं पका रही हूँ और ये इसके अंदर जो है वो झाग बनना शुरू हो गई है। जो प्याज हमने डाले हैं वो ये करते हैं कि वो आपके जो मसाम होते हैं उनको खोलते हैं और जो आपके हेयर्स जो होते हैं उनकी जो रूट्स होती हैं उनको जो है वो स्ट्रॉन्ग करते हैं। और जो पत्ती है वो आपके बालों को जो है काला रंग देने में फ़ायदा देगी। और एक साथ ही आपको मैं टिप देती जाऊँ कि जब आप इस ऑयल को जो है अप्लाई करें अपने बालों में तो ऑयल को लाइट सा जो है वो कुनकुना सा कर लीजिए, नीम गर्म कर लीजिए, इतना कि आपकी जो है वो आ, बर्दाश्त करती रहे स्किन। और आप इसको अप्लाई करिए। और सबसे जो ख़ास बात है याद रखने वाली वो ये कि जब आप लेटें तो पिलो पे कोई कपड़ा एक्स्ट्रा जो है वो ज़रूर रख लें, क्योंकि हो सकता है कि ये ऑयल थोड़ा सा जो है वो अपना कलर छोड़े। क्योंकि ऑयल तो वैसे भी लगता ही है, लेकिन क्योंकि हमने जो इसके अंदर पत्ती डाली है, अलसी डाली है और ये सब चीज़ें डाली हैं और हम इसको पका रहे हैं, तो इसे अपना कलर चेंज कर लेगा। ये ब्राउन से थोड़ा हो सकता है ब्लैकिश कलर में आ जाए। तो हम इसको पकाएंगे हल्की आंच पे और हमने इसको जलाना नहीं है, ठीक है। ये देखिए ये पक रहा है और इसके ऊपर झाग आ रही है और आपने घबराना नहीं है, इसको पाँच से दस मिनट पका लेना है ताकि जो सारे अज्जा हैं वो अपनी तासीर जो है इस ऑयल के अंदर ऐड कर दें। और ये लोहे की कढ़ाई मेरे पास मौजूद थी, मैंने स्पेशल नहीं ख़रीदी, तो अगर आप लोगों के पास भी मौजूद है तो आप इसमें बनाएं, बेस्ट है। और अगर नहीं है तो जो कढ़ाई है, जो पैन है आपके पास, आप उसमें बना सकते हैं, कोई ऐसा बड़ा इशू नहीं है, ठीक है। ये देखिए व्यूअर्स, मैंने जो है इसको टेन मिनट्स जो है पका लिया है और मैंने कोई बहुत तेज़ आंच पे नहीं रखा, मैंने इसको लो फ्लेम पे रखा है और हमने इसे लो फ्लेम पे ही रखते हुए चला के जो है वो पकाना है, क्योंकि हमें ऑयल जलाना नहीं है। तो बस ये हमने इसको पकाना है ताकि सब चीज़ें, जो पाउडर है, जो प्याज है, जो ये नारियल है के बाल है, इन सब की तासीर इस अंदर ऑयल के अंदर रच बस जाए और हमें इसका फ़ायदा हो, ठीक है। ये अब मैं इस चूल्हे को बिल्कुल बंद करने वाली हूँ। व्यूअर्स, ऑयल पक चुका है, बिल्कुल रेडी है। अब मैं इसको बंद कर रही हूँ फ्लेम को और इसको मैं टू आवर्स के लिए ठंडा होने को रख दूँगी, ठीक है।
बस ये व्यूअर्स, oil ठंडा हो चुका है।
यहीं इधर करो, इधर इधर।
देखिए ये oil ठंडा हो चुका है और अब हम इसको जो है वो स्टेनर से छान लेंगे और किसी जार में निकाल लेंगे। और फिर आपके पास जो भी एयर टाइट जार हो उसमें आप बंद करके इसको जो है वो रख सकते हैं। और अभी मैं जो है वो इसको बाउल में निकाल रही हूँ, फिर इसको जो है वो किसी एयर टाइट जार में या बॉटल में इसको जो है वो रख लूँगी। अब मैं इसको छान रही हूँ। व्यूअर्स, जैसे कि आप देख रहे हैं कि इसका कलर चेंज हो चुका है, ब्राउन से ये बिल्कुल ब्लैक हो गया है। और इसके ब्लैक होने की वजह जो है वो इसके अंदर पत्ती है, अलसी है, मेथी दाना है। तो जब आप इसको सर में लगाएं तो रात भर के लिए छोड़ दें और नेक्स्ट डे मॉर्निंग में नहाइए। और इससे जो है वो आपके ग्रे हेयर्स एक तो ब्लैक हो जाएंगे और दूसरा जो आपके शॉर्ट हेयर्स हैं वो लॉन्ग हो जाएंगे। और तीसरी बात यह है कि जो आपके हल्के बाल हैं उनको हेल्थ हेल्थ अच्छी मिलेगी और ग्रोथ तेज़ी से होगी। तो हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल का आइकन ज़रूर प्रेस करिए।
कटेंगे नहीं।
और जो बाल आपके टूट रहे हैं वो टूटेंगे नहीं, ठीक है। Thank you.